हेलो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास। क्लास शुरू करने से पहले वीडियो लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। हमारा आज का क्वेश्चन है, CDS chief of defence staff general Anil Chauhan किस यूरोपीय देश की आधिकारिक यात्रा पर गए हैं? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, फ्रांस। इस यात्रा का उद्देश्य है भारत और फ्रांस के बीच रक्षा से संबंधित जो संबंध है उनको और भी मजबूत करना। भारत फ्रांस के मध्य तीनों सैन्य स्तर पर संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया जाता है। गरुड़ अभ्यास भारत और फ्रांस की वायुसेना के मध्य किया जाता है। शक्ति अभ्यास यह भारत और फ्रांस की सेनाओं के बीच किया जाता है। वरुण अभ्यास यह भारत और फ्रांस की नौसेना के बीच किया जाता है। बात करते हैं फ्रांस की। कैपिटल है पेरिस, प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रोन, प्राइम मिनिस्टर है गैब्रियल अटल, करेंसी है यूरो। फ्रांस के वैज्ञानिकों ने दुनिया के सबसे शक्तिशाली मैग्नेटिक रेजोनेंस एमआरआई स्कैनर में ब्रेन को स्कैन किया है। इस स्कैनर से इंसानी दिमाग की अब तक की सबसे सटीक और हाई क्वालिटी इमेज बनाई है। क्वेश्चन दो, जापान की इंजीनियरिंग अकादमी के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय फेलोशिप से किसे सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, कौशिक राजशेखर को। ह्यूस्टन यूनिवर्सिटी के कुलेन कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के प्रोफेसर कौशिक राजशेखर को जापान की प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग अकादमी के अंतर्राष्ट्रीय फेलोशिप से सम्मानित किया गया है। यह सम्मान बिजली रूपांतरण और परिवहन के विद्युतीकरण के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया गया है। राजशेखर को 2022 में ग्लोबल एनर्जी एसोसिएशन ने अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा के क्षेत्र में प्रतिष्ठित पुरस्कार ग्लोबल एनर्जी पुरस्कार से सम्मानित किया था। बात करते हैं जापान की। राजधानी है टोक्यो, प्रधानमंत्री है फूमियो किशिदा, मुद्रा है जापानी येन। भारत और जापान के बीच धर्म गार्जियन, वीर गार्जियन और सिमेक्स अभ्यास होता है। जापान चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पांचवा देश बन गया है। क्वेश्चन तीन, सोमपेन जनजाति के सात सदस्यों ने पहली बार मतदान किया है। ये जनजाति कहाँ निवास करती है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर। सोमपेन जनजाति समूह के सात सदस्यों ने लोकसभा सीट के लिए मतदान किया है। 2011 की जनगणना के आंकड़ों के आधार पर सोमपेन की अनुमानित जनसंख्या दो सौ उनतीस है। क्वेश्चन चार, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन ए, 22 अप्रैल को। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है और 1970 को पहली बार अमेरिका की कैलिफोर्निया में पृथ्वी दिवस आयोजित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय मातृ पृथ्वी दिवस के रूप में 22 अप्रैल 2009 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने आधिकारिक तौर पर घोषित किया था। यह दिवस प्रकृति और पृथ्वी के साथ सामंजस्य को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। 2024 की थीम है प्लेनेट वर्सेज प्लास्टिक। अब हम बात करते हैं पर्यावरण से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट डे की। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, 22 मार्च को विश्व जल दिवस, 8 जून को विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है, तीन मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है। 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता दिवस मनाया जाता है। 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया जाता है। 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है। 24 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय जलवायु कार्रवाई दिवस मनाया जाता है। 20 मार्च को विश्व गोरैया दिवस मनाया जाता है। 14 मार्च को नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस मनाया जाता है। 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। 23 मई को विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है। 22 जून को विश्व वर्षावन दिवस मनाया जाता है। उनतीस जून को अंतर्राष्ट्रीय उष्णकटिबंधीय दिवस मनाया जाता है। तीन जुलाई को प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस मनाया जाता है। सोलह जुलाई को विश्व सर्प दिवस मनाया जाता है। बारह अगस्त को विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है। बाईस सितंबर को विश्व गेंडा दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन पाँच, दो हज़ार तेईस में सबसे अधिक सैन्य खर्च करने वाला देश कौन सा बना है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, अमेरिका। स्वीडन के Stockholm International Peace Research Institute SIPRI की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में सबसे अधिक सैन्य खर्चा अमेरिका ने किया है। 2023 में सैन्य खर्च 2022 के हिसाब से 6.8 प्रतिशत से बढ़कर 24.4 ट्रिलियन डॉलर पहुंच गया है। बात करते हैं 2023 में सैन्य खर्च करने वाले पांच टॉप देश कौन-कौन से हैं। पहले नंबर पर है संयुक्त राज्य अमेरिका, 916 बिलियन डॉलर खर्च किए हैं। दूसरे नंबर पर है चीन, दो सौ छियानवे बिलियन डॉलर खर्च किए हैं। तीसरे नंबर पर है रूस, इसने अपनी सेना पर 109 बिलियन डॉलर खर्च किए हैं। भारत का स्थान है चौथा, इसने अपनी सेना पर तिरासी पॉइंट छह बिलियन डॉलर खर्च किए हैं। पांचवा नंबर है सऊदी अरब का, इसने अपनी सेना पर पिचहत्तर पॉइंट आठ बिलियन डॉलर खर्च किया है। अब हम बात करते हैं सिपरी की। सिपरी की फुल फॉर्म होती है Stockholm International Peace Research Institute. इसका गठन 6 मई 1966 को किया गया था। संस्थापक हैं टेज अरलेंडर अल्वा मायर्डल। मुख्यालय है सोलना, स्वीडन में। सिपरी का क्या कार्य होता है? सैन्य खर्च का डेटा उपलब्ध करवाना और हथियारों के व्यापार का डेटा उपलब्ध करवाना। दुनिया का सबसे बड़ा हथियार इंपोर्टर देश है भारत। क्वेश्चन 6, किस देश में पहली बार हिंदी में रेडियो प्रसारण शुरू हुआ है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, कुवैत में। कुवैत में पहली बार हिंदी में रेडियो का प्रसारण शुरू हुआ है। भारतीय दूतावास ने कहा है कि कुवैत की तरफ से उठाया गया यह कदम दोनों देशों के बीच रिश्ते को मजबूत बनाएगा। 2021-22 में दोनों देशों ने राजनीतिक संबंधों की 60वीं वर्षगांठ मनाई थी। कुवैत में भारतीय राजदूत हैं आदर्श स्वाइका। बात करते हैं कुवैत की। यह पश्चिम एशिया का एक देश है। राजधानी है कुवैत सिटी। कुवैत के अमीर हैं मिसाल अल अहमद अल जबर अल। मुद्रा है कुवैती दिनार। क्वेश्चन सात, एक विशाल प्रागैतिहासिक सांप के जीवाश्म की खोज किस संस्थान के शोधकर्ताओं के द्वारा की गई है? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी, आईआईटी रुड़की। सबसे बड़े सांपों में से एक के जीवाश्म की खोज गुजरात के एक लिग्नाइट खदान में की है। यह सांप 4.7 करोड़ वर्ष पहले मध्य इयोसिन काल के दौरान अस्तित्व में था। इस सांप का नाम है वासुकी इंडिकस। वासुकी इंडिकस सरीसृप की लंबाई है 10 से 15 मीटर। बात करते हैं हाल ही में कुछ महत्वपूर्ण खोज की। ब्राजील के घने वर्षावनों में बाघ की एक नई प्रजाति क्लाउडेड टाइगर कैट खोजी है।
कच्छ गुजरात में बावन सौ वर्ष पुरानी हड़प्पा बस्ती की खोज की गई है। गंगापुर तेलंगाना में 900 वर्ष पुराने चालुक्य शिलालेख की खोज की गई है। राजस्थान के करौली में लौह अयस्क भंडार की खोज की गई है। विश्व भारती विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर बैक्टीरिया की खोज की है। राजस्थान के जैसलमेर में 115 मिलियन वर्ष पुराने सार्क जीवाश्म की खोज की गई है। क्वेश्चन आठ, प्रोफेसर नईमा खातून किस विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति नियुक्त हुई हैं? इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन डी, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने प्रोफेसर नईमा खातून को अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति नियुक्त किया है। बात करते हैं एएमयू अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। इसकी स्थापना 1920 में हुई थी। संस्थापक हैं सर सैयद अहमद खान। क्वेश्चन नौ, सौरव घोषाल ने संन्यास की घोषणा की है, ये किस खेल से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर आएगा option A squash. Saurav Ghosal junior world number one स्थान पाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी हैं। सीनियर पुरुष एकल में दुनिया के टॉप टेन में पहुंचने वाले एकमात्र स्क्वैश खिलाड़ी हैं। राष्ट्रमंडल खेलों में एकल पदक जीतने वाले सौरव घोषाल एकमात्र भारतीय हैं। इन्होंने 2022 में बर्मिंघम खेलों में कांस्य पदक जीता था। 2007 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले स्क्वैश खिलाड़ी हैं। क्वेश्चन दस, फीडी कैंडिडेट टूर्नामेंट जीतने वाले सबसे कम उम्र के पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? इसका राइट आंसर आएगा डी गुकेश, भारत के हैं। अब हम रिवीजन करते हैं हमारी कल की क्लास का। क्वेश्चन एक, वैश्विक स्तर पर तीसरी सबसे बड़ी चांदी उत्पादक कंपनी कौन सी बनी है? इसका राइट आंसर आएगा हिंदुस्तान जिंक। क्वेश्चन दो, आर्टेमिस समझौते पर शामिल होने वाला उनचालीसवां देश कौन बना है? इसका राइट आंसर आएगा स्लोवेनिया। क्वेश्चन तीन, लामा थ्री और रियल टाइम इमेज जनरेटर का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? इसका राइट आंसर आएगा मेटा के द्वारा। क्वेश्चन चार, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर आएगा 21 अप्रैल को। क्वेश्चन पाँच, सबसे बड़ा मंदिर महोत्सव त्रिशूर पूरम 2024 किस राज्य में मनाया गया है? इसका राइट आंसर आएगा केरल राज्य में। क्वेश्चन छह, पूर्वी लहर अभ्यास का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? इसका राइट आंसर आएगा भारतीय नौसेना के द्वारा। क्वेश्चन सात, डॉक्टर मैलकम आदिशेषिया राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 के लिए किसको चुना गया है? इसका राइट आंसर आएगा विकास कुमार और सुरिंदर एस जोधका को। क्वेश्चन आठ, हाल ही में चार दिन वर्क वीक करने वाला एशिया का पहला देश कौन सा बना है? इसका राइट आंसर आएगा सिंगापुर। क्वेश्चन नौ, यूपीआई पर क्रेडिट सेवाएं शुरू करने के लिए एनपीसीआई के साथ समझौता किसने किया है? इसका राइट आंसर आएगा अमेजन पे ने। क्वेश्चन दस, सिट्रोएन इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? इसका राइट आंसर आएगा महेंद्र सिंह धोनी। वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।